मिया थी, एक बहादुर और साधन संपन लड़की, जिसमें अन्वेशन का जुनून था। बैन, एक आविशकार शील और जिग्यासु लड़का, जिसे पहेलियां सुलजाना पसंद था। लिली, ज्वलंद कलपना शक्ति वाली एक दयालू कलाकार। और मैक्स, उरजावान और चंचल एथलीट, जो अपने आस पास के सभी लोगों के लिए खुशी लेकर आया। एक गर्मियों की शाम, जब बच्चे खेल के मैदान में एकठा हुए, तो उन्हें एक जादूई पेड़ के नीचे एक रहस्य मही खजाना मिला। अंदर उन्हें एक नक्षा मिला जो उन्हें खेल के मैदान के रहस्यों को खूलने की खूज मली गया। उनकी यात्रा उन्हें मंत्र मुग्ध भूमी और सन की सेटिंग्स के माध्यम सुने गया। प्रत्येक ने अद्वितिये चुनाधियां पेश की जिन्होंने उनकी रचनात मकता, टीम वोक और लचीलेपन का परिक्षन किया। वे पहिलियों के जंगल में घूंते रहे, पहिलियां सुलजाते रहे और रहस्यों को सुलजाते रहे। सपनों की घृटी में उनका सामना बात करने वाले जानवरों से हुआ, जिन्होंने अपना ग्यान संचा किया, और बच्चों को उनके डर का सामना करने का साहस खोजने में बदल किया। जैसे जैसे वे खोज में गेहराई से उत्रे, बच्चों को पता चला कि मंत्र मुख्ध खेल का मैदान स्प्रिंकल नाम के एक शरार दिया, लेकिन मिलन सार अभिभावक द्वारा संरक्षित था, जो इच्छाओं को पूरा करने की शक्ति वाला एक जादूई प्राणी था। स्प्रिंकल उनका मार्ग दर्शक बन गया, और उन्हीं दोस्ती, दयालुता और कल्पना की शक्ति के बारे में मूल्यवान सबक सिखाया। साथ में बच्चों ने रोमांचक रोमांचों का सामना किया, जिसमें एक विशाल तितली की पीड़ पर उड़ने से लेकर एक पौरानिक ड्रैगन के बंखों पर सवारी करना शामिल था। उनका सामना परियों, इकसिंगों और बात करने वाले पेड़ों जैसे मैत्री पूर्ण पौरानिक प्राणियों से हुआ, जिन्होंने उनके भव्य साहसिक कार्य में भूमी काने भाई। अपनी पूरी यात्रा के दौरान, बच्चों ने अपनी अद्वितिये शक्तियों और प्रतिभाओं की सराहना करना से हुआ, उन्होंने सहयोग और सहानुभूति के महत्व की खोच की, ये पहचानते हुए कि उनके समूल के पत्थ्येग सदस्य के पास योगदान करने के कुछ मूल्यवार, उन्होंने एक दूसरे का समर्थन किया, बाधाओं को दूर करना और अपनी पूरी ख्शमता तक परुछने के लिए एक दूसरे को प्रिंगत किया। एक जीवन्थ और जादूी जगह में बदल गया, जहां सपने सच हुए। जैसे ही सूरज निकला, बच्चे अपने अविश्वसनिय साहसिक कार्य की यादें अपने दिलों में लेकर घर लोटाए। वे जानते थे कि मंत्र मुग्ध खेल का मैदान हमेशा एक विशेश अथान रहेगा, जहां दोस्ती बनती थी और सपने संजोए जाते थे।